Hello, Moto.
Motorola के जो स्मार्टफोन्स होते हैं वो वन ऑफ द स्टाइलिश होते हैं, चाहे आप किसी भी प्राइस कैटेगरी में देख लें। इसके साथ ही एड्स और ब्लोटवेयर फ्री हमें नियर स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस देखने को मिल जाता है, एक अच्छा डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और परफॉर्मेंस भी हमें काफी अच्छा देखने को मिलता है। तो आप भी प्लान कर रहे हैं मोटोरोला के स्मार्टफोन में अपग्रेड करने के लिए, तो ये वीडियो आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाली है। इस वीडियो में हमने शॉर्टलिस्ट करे हैं पांच बेस्ट मोटोरोला स्मार्टफोन जिन्हें आप फिफ्टीन थाउजेंड से लेकर फिफ्टी फाइव थाउजेंड तक खरीद पाएंगे। साथ ही हमने इनको प्राइस के अकॉर्डिंग रैंक भी करा है, तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो। तो शुरुआत करते हैं हमारे लिस्ट के पांचवें नंबर के स्मार्टफोन से, और ये स्मार्टफोन उन लोगों के लिए जिनका बजट अराउंड फिफ्टीन थाउजेंड है और वो फिफ्टीन थाउजेंड में सबसे बेस्ट मोटोरोला का स्मार्टफोन परचेज करना चाहते हैं। और फिफ्थ पोजीशन पे है Moto G40 Fusion. इस फोन में आपको सिक्स पॉइंट एट इंच का फुल एच डी प्लस one twenty hertz का I P S L C D display देखने को मिल जाता है। यहाँ पे ऑटो मोड दिया गया है जिससे फोन रिफ्रेश रेट स्विच करता रहता है ताकि बैटरी थोड़ी सेव हो सके। बात करें परफॉर्मेंस की तो इसमें आपको स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। इसका अनटुटू बेंचमार्क स्कोर है टू लाख फोर्टी वन थाउजेंड। अब बात करते हैं इस फोन के कैमरा की, तो इस फोन के रियर में आपको 64 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलता है और ये 4K वीडियो सपोर्ट करता है थर्टी एफ पी एस पे। और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 16 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। यहाँ पे आप फुल एच डी वीडियो ले पाएंगे थर्टी एफ पी एस पे। इस स्मार्टफोन का कैमरा भी डिसेंट है, ये डे लाइट कंडीशन में काफी अच्छे रिजल्ट्स देता है, मगर लो लाइट कंडीशन और इंडोर्स में ये थोड़ा डिपेंडेबल नहीं है। इस फोन में आपको सिक्स थाउजेंड एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है ट्वेंटी वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, तो यहाँ पे फास्ट चार्जिंग थोड़ी बेहतर दी जा सकती थी। इस स्मार्टफोन में आपको कोई आईपी रेटिंग तो देखने को नहीं मिलती है, मगर इसका जो डिजाइन है वो वाटर रिपेलेंट है और यहाँ पे आपको नियर स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस भी देखने को मिल जाता है, जो कि इस प्राइस रेंज में काफी अच्छी चीज है। इस फोन का वेट है टू हंड्रेड एंड ट्वेंटी फाइव ग्राम और मोटाई है नाइन पॉइंट सेवन एम एम, तो ये फोन थोड़ा हेवियर साइड पर है, साथ ही इस फोन की मोटाई भी थोड़ी ज्यादा है। आखिरी में बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन का फोर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड में खरीद पाएंगे। अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के चौथे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ, और ये स्मार्टफोन उन लोगों के लिए है जिनका बजट अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड है और ट्वेंटी थाउजेंड में आप मोटो g82 खरीद सकते हैं। इस फोन में आपको सिक्स पॉइंट सिक्स इंच का फुल एच डी प्लस one twenty hertz का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और स्मार्टफोन का डिस्प्ले काफी अच्छा है। साथ ही इसमें आपको स्नैपड्रैगन सिक्स नाइनटी फाइव प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा और परफॉर्मेंस भी आपको डिसेंट देखने को मिलता है। बात करें कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको फिफ्टी मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिल जाएगा। कैमरा में आपको दो ऐसी चीज देखने को मिल जाती है जो कि इस प्राइस में कोई और स्मार्टफोन ऑफर नहीं कर रहा है। इसमें आप फोर के वीडियो ले पाएंगे थर्टी एफ पी एस पे और साथ ही इसमें आपको ओ एस का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। और स्मार्टफोन के फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा सिक्सटीन मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। फाइव थाउजेंड एम एच की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है थर्टी वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ। I P fifty to की वाटर रेजिस्टेंस की रेटिंग भी देखने को मिल जाती है। और आखिरी में बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन को आप ट्वेंटी थाउजेंड में खरीद पाएंगे। अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के तीसरे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ, और ये स्मार्टफोन उन लोगों के लिए है जिनका बजट अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है और ये फोन है मोटो एज थर्टी। यहाँ पे आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंच का फुल एच डी प्लस one forty four hertz का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है और ये इकलौता स्मार्टफोन है इस प्राइस रेंज में जो कि वन फोर्टी फोर हर्ट्ज के साथ ओलेड डिस्प्ले भी ऑफर कर रहा है। यहाँ पे आपको अच्छा परफॉर्मेंस भी देखने को मिल जाता है। स्नैपड्रैगन seven seventy eight G plus processor देखने को मिलेगा। इसका अनटुटू बेंचमार्क स्कोर है फाइव लाख फोर्टी वन थाउज़ेंड। बात करें कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 32 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इन दोनों से ही आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 एफपीएस पे। 4000 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलती है 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 53 मिनट इस फोन को 2200% चार्ज करने में। इस स्मार्टफोन में भी आपको IP52 की वाटर रेजिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिल जाती है। और स्मार्टफोन की एक जो सबसे बिगेस्ट हाईलाइट है वो है इस फोन का डिजाइन। इस स्मार्टफोन की मोटाई सिर्फ 6.7 mm है, साथ ही ये फोन काफी हल्का है। इस फोन का वेट है 155 ग्राम। और आखिरी में बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन को आप 25,000 में खरीद पाएंगे। अब बढ़ते हैं हमारे लिस्ट के दूसरे नंबर के स्मार्टफोन की तरफ और ये स्मार्टफोन उन लोगों के लिए है जिनका बजट 40,000 के आसपास है और 40,000 में आप मोटो S30 Pro खरीद सकते हैं। इस फोन में आपको 6.7 इंच का फुल एच डी प्लस 144 हर्ट्ज का ही ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, मगर यहाँ पे सिर्फ आपको गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। बात करें परफॉर्मेंस की तो परफॉर्मेंस स्मार्टफोन में आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। इसमें आपको स्नैपड्रैगन 8 जेन 1 प्रोसेसर देखने को मिलता है। इसका ऑन टू बेंचमार्क स्कोर है 9,96,000। बात करें कैमरा की तो इस फोन के रियर में आपको 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा। ये 8K वीडियो सपोर्ट करता है 24 FPS पे और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 60 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। इससे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 4800 mAh की लिथियम पॉलीमर बैटरी देखने को मिलती है 68 वॉट की फास्ट चार्जिंग के साथ, जो कि लेती है 15 मिनट इस फोन को 50% चार्ज करने में। साथ ही स्मार्टफोन में एक डिसअपॉइंटिंग चीज भी है, ये आपको out of the box Android 12 पे देखने को मिलता है। और एक और चीज जो मेरे को फील हो रही है, ऑल द स्मार्टफोन के प्राइसेस बढ़ते जा रहे हैं इस कैटेगरी में, मगर सब में आपको IP52 की वाटर रेजिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिल रही है। और बात करें प्राइस की तो करंटली स्मार्टफोन का 41,000 में खरीद पाएंगे। और फाइनली हम आ गए अपने लिस्ट के नंबर वन पोजीशन के स्मार्टफोन पे और ये one of the nicest looking smartphone है करंटली इंडिया में। और हम जिस फोन की बात कर रहे हैं वो है S30 Ultra। इस फोन में आपको 6.67 इंच का फुल एच डी प्लस 144 हर्ट्ज का ओलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है। साथ ही इसमें आपको स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 प्रोसेसर देखने को मिलेगा। इसका AnTuTu बेंचमार्क स्कोर है 10,46,000। साथ ही इस फोन के रियर में आपको 200 मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस देखने को मिलेगा। ये 8K वीडियो सपोर्ट करता है 30 FPS पे और फ्रंट में आपको देखने को मिलेगा 60 मेगापिक्सल का सिंगल कैमरा सेटअप। यहाँ पे आप 4K वीडियो ले पाएंगे 30 FPS पे। 4600 mAh की बैटरी देखने को मिलती है 125 वॉट की जबरदस्त फास्ट चार्जिंग के साथ। साथ ही इसमें आपको 50 वॉट की वायरलेस चार्जिंग भी देखने को मिलेगी और ये रिवर्स वायरलेस चार्जिंग भी सपोर्ट करता है। तो 20,000 से लेकर प्राइस 55,000 तक पहुंच गया है, मगर इस स्मार्टफोन में भी आपको IP52 की वाटर रेजिस्टेंस की रेटिंग देखने को मिलती है। और एक और डिसअपॉइंटिंग चीज है स्मार्टफोन की, ये फोन इतना महंगा है मगर इसमें भी आपको out of the box Android 12 देखने को मिलता है और करंटली ये स्मार्टफोन आप 55,000 में खरीद पाएंगे। तो आईपी रेटिंग और ओएस इतने बड़े इशू है नहीं। वैसे भी मोटोरोला के स्मार्टफोन में काफी फास्ट अपडेट्स देखने को मिलते हैं। तो अगर आप प्रीमियम कैटेगरी में एप्पल और सैमसंग से बोर हो चुके हैं तो S30 Ultra काफी अच्छा फोन है। इस फोन के स्टाइलिश एक्सटीरियर, इस फोन का कैमरा, इस फोन का डिस्प्ले और साथ ही इसका परफॉर्मेंस काफी जबरदस्त है। मोटोरोला ने इसमें कोई ऐसा डिपार्टमेंट छोड़ा नहीं है जहां पे आप कंप्लेन कर सकें। तो ये थे पांच बेस्ट मोटोरोला स्मार्टफोन 2023 में। आपका फेवरेट कौन सा है मेरे को नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ। वीडियो पसंद आई है तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। साथ ही आप मेरे को Instagram पे फॉलो भी कर सकते हो, वहां भी मैं काफी अच्छा कंटेंट डालता हूं। मिलते हैं अगली वीडियो में।